नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z process. आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, खुद से न्यू ration card के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर ration card में किसी भी प्रकार का अपडेट करना चाहते हैं या फिर ration card में छूटा हुआ मेंबर्स के नेम को खुद से ही ऐड करना चाहते हैं, तो दोस्तों ये सारा चीज़ को करने के लिए भारत सरकार द्वारा सभी को Mitra ID password मिलना शुरू हो गया है। और दोस्तों आईडी पासवर्ड बिल्कुल फ्री में आप तुरंत ले सकते हैं। और दोस्तों जैसे आपको आईडी पासवर्ड मिल जाता है तो दोस्तों अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई शॉप है या साइबर कैफ है तो दोस्तों एक ही आईडी पासवर्ड से सभी व्यक्ति के लिए आप ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ration card में किसी भी प्रकार के अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आईडी पासवर्ड के लिए किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन करना है और बिल्कुल फ्री में आपको 1 रुपया भी देने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों किस प्रकार से अप्लाई करना है तो उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ration card का Mitra ID password को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, तो सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में टाइप करना है NFSA। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है NFSA, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों भारत सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से ओपन हो जाता है। और दोस्तों इस पोर्टल के जो स्क्रीन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है, दोस्तों इस स्क्रीन पर जो है कि आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा इसे हम जूम करते हैं और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है ration card मित्रा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जल्दी से यहाँ पे स्किप हो जा रहा है, तो चलिए इसको हम सबसे पहले इसको डाउनलोड कर लेते हैं। देखिए तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देखिए इस प्रकार से हम इंफॉर्मेशन को डाउनलोड कर लिए हैं। और दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है government of India department of food, और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है my ration my right. और दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी। और दोस्तों यहाँ पे थोड़ा हम जूम करते हैं और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ration card मित्रा। तो दोस्तों कहने का मतलब है कि ration card का अप्लाई करने के लिए या फिर किसी भी प्रकार का अपडेट करने के लिए उसके लिए दोस्तों Mitra ID password जो है कि यहाँ से आप क्रिएट करके आप जो है कि किसी भी प्रकार के ration card में अपडेट कर सकते हैं या फिर नया ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों जैसे हम इस साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इस प्रकार का एक लोगो देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों इस लोगो में लिखा हुआ है नेशनल फूड सेक्रेटरी और my ration my right, इस प्रकार का दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं कि ration card में मतलब कहने का मतलब है कि ration card अप्लाई करने के लिए या फिर ration card में किसी भी प्रकार का अपडेट करने के लिए Mitra ID password को किस प्रकार से हम क्रिएट कर सकते हैं, तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले इसी पोर्टल पे आपको चले आना है। दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है साइनिंग रजिस्टर के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है पब्लिक लॉगिन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी। दोस्तों ये जो है कि हाल ही फिलहाल में यहाँ पे ऐड किया गया है। और दोस्तों यहाँ से सभी लोग जो है कि यहाँ से अपना Mitra ID password को क्रिएट कर सकते हैं। आपके पास दुकान हो या ना हो, सभी लोग यहाँ से दोस्तों आईडी पासवर्ड यहाँ से आप ले सकते हैं और लेकर दोस्तों ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आईडी पासवर्ड क्रिएट करने के लिए यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन दिया गया है। तो पहला ऑप्शन जो है कि आधार कार्ड के द्वारा आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, यानी Mitra ID password ले सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है लॉगिन आईडी, दोस्तों एक जनरल के द्वारा आप यहाँ से कर सकते हैं, जैसे कुछ अपना बेसिक डिटेल्स को फिलअप करके आप यहाँ से आईडी पासवर्ड को क्रिएट कर सकते हैं। और दोस्तों तीसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया गया अपना ration card के द्वारा यहाँ पे अपना यहाँ पे लॉगिन हो जाना है। और लॉगिन होकर दोस्तों आप ration card में किसी भी प्रकार का अपडेट कर सकते हैं या फिर नया ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों हम सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, यानी इस वाले ऑप्शन को हम कुछ अपना पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करके अकाउंट को क्रिएट करते हैं, यानी Mitra ID password को हम क्रिएट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों यहाँ पे न्यू यूजर के ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार के फॉर्म यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों इस फॉर्म को कुछ सही तरीके से फिलअप करना होगा, इसमें आपको किसी भी प्रकार कोई गलती नहीं करना है। तो दोस्तों फॉर्म फिलअप करने के लिए सबसे पहले इस बॉक्स में अपना फर्स्ट नेम को फिलअप करना है, इस बॉक्स में लास्ट नेम फिलअप करना है, डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे अपना मनपसंद से कोई लॉगिन आईडी नंबर यहाँ पे फिलअप कर देना है। दोस्तों अपना मोबाइल नंबर भी फिलअप कर सकते हैं। और उसके बाद चेक यूजर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर ये मोबाइल नंबर या फिर जो भी आईडी यहाँ पे आप डालते हैं, ये आईडी से अगर कोई पहले से कोई नहीं बना रखे हैं तो दोस्तों यहाँ पे ग्रीन देखने के लिए मिल जाएगा। इस बॉक्स में अपना मनपसंद से कोई पासवर्ड को फिलअप कर देना, इस बॉक्स में कंफर्म पासवर्ड को फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको आधार वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में आधार नंबर को फिलअप कर देना है, इस बॉक्स में मोबाइल नंबर को फिलअप कर देना है, इस बॉक्स में ईमेल आईडी को फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कि अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना, डिस्ट्रिक्ट का नाम को सिलेक्ट करना है, तहसील का यहाँ पे नाम को सिलेक्ट करना है, यानी अपना ब्लॉक के नेम को सिलेक्ट कर लेना है। इस बॉक्स में अपना विलेज टाउन का नाम को सिलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों इस बॉक्स में अपना फुल एड्रेस फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में अपना एरिया का पिन कोड नंबर को फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना है।
उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से नीचे चले आना है और दोस्तों यहाँ पे आप रिमार्क में कुछ भी यहाँ पे आपको दे सकते हैं या नहीं भी दे सकते, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे स्टार मार्क लगा हुआ नहीं है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है संबित, संबित के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है। और दोस्तों जैसे आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है दोस्तों यहाँ पर आपको देखने के मिल जाता है I already, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों इस प्रकार से नीचे चले आना है और दोस्तों यहाँ पे सेकेंड वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इसमें अपना लॉगिन आईडी नंबर को फिलअप कर देना। जो भी लॉगिन आईडी बनाए हैं यहाँ पे फिलअप कर देना, इस बॉक्स में पासवर्ड को फिलअप कर देना, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना, साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। और दोस्तों लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। अब आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन के ऑप्शन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन ऐड किया गया है, न्यू रजिस्ट्रेशन का, रजिस्ट्रेशन स्टेटस का, गेट आरसी डिटेल्स का। तो दोस्तों अभी जो है कि फिलहाल में यहाँ पे तीन ऑप्शन को ऐड किया गया है, पर दोस्तों यहाँ पे धीरे धीरे जो है कि ration card में किसी भी प्रकार का अपडेट करने के लिए दोस्तों यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो है कि Mitra ID आपको पासवर्ड मिलना शुरू हो गया है। तो दोस्तों इस पोर्टल पे जो है कि ration card में किसी भी प्रकार का अपडेट करने के लिए भी ऑप्शन यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया न्यू ration card apply करने के लिए। दोस्तों ration card अगर अप्लाई करते हैं उसका स्टेटस आप चेक करते हैं तो दोस्तों इस आईडी से आप कितना ration card के लिए अप्लाई किए हैं और कितना अप्रूवल हुआ और कितना रिजेक्ट हुआ, यहाँ से दोस्तों सब कुछ यहाँ से आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों ration card का स्टेटस चेक करने के लिए दोस्तों यहाँ पे जो भी रेफरेंस आईडी नंबर आपको मिलेगा ration card apply करने के बाद, तो दोस्तों यहाँ पे आपको फिलअप करके सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं वैसे दोस्तों स्टेटस ओपन हो जाता है। पर दोस्तों अगर आप इस आईडी पासवर्ड से अगर ration card जितना भी अप्लाई करते हैं या फिर ration card में किसी भी प्रकार के अपडेट करते हैं, अपडेट करने का जो ऑप्शन आएगा तो अपडेट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे सब कुछ आपको यहाँ पे शो कर जाएगा कि ration card कितना आपका अप्रूवल हुआ है और कितना रिजेक्ट हुआ है, सब कुछ दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों ration card apply करने के लिए फिर से आपको थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है न्यू रजिस्ट्रेशन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का एक फॉर्म ओपन हो जाता है। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। दोस्तों ration card apply करने के लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए कुछ स्टेप दिया गया है, कुछ स्टेप में आपको ration card के लिए अप्लाई करना होगा। तो दोस्तों पहला स्टेप में यहाँ पे देखिए दिया गया है जनरल डिटेल्स। तो दोस्तों अपना जनरल डिटेल्स को यहाँ पे आपको कुछ फिलअप करना होगा और फिलअप करने के बाद दोस्तों जैसे आप सबमिट एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं वैसे दोस्तों यहाँ पे देखिए दूसरा स्टेप का फॉर्म ओपन हो जाएगा।
एड्रेस डिटेल्स का। उसके बाद दोस्तों जैसे आप ये फॉर्म फिलअप कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों फिर तीसरा स्टेप में फॉर्म फिलअप करना होगा एडिशनल इन्फॉर्मेशन, इसको आपको फिलअप करना होगा। उसके बाद दोस्तों फिर आपको अगला स्टेप आ जाएगा आरसी मेंबर्स, यानी ration card में जितना भी मेंबर्स का नाम ऐड करना चाहते हैं यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला स्टेप ये आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला स्टेप दोस्तों ऐसे आपको आते जाएगा, सब आपको फॉर्म को फिलअप कर लेना। उसके लास्ट स्टेप में आपको देखने के लिए मिल जाता है फिनिश। फिनिश के दोस्तों जैसे ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं वैसे दोस्तों आपको एक रेफरेंस आईडी नंबर मिल जाता है, उसको नोट कर लेना और यहीं से आप स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। और दोस्तों इस आईडी से आप जितना चाहें उतना ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों आईडी पासवर्ड जो है कि यहाँ से सभी लोग ले सकते हैं, जिनके पास साइबर कैफ हो, जिनके पास नहीं हो, सभी लोग यहाँ से अपना आईडी पासवर्ड क्रिएट करके और ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप ration card का Mitra ID password को ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।